नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV Uttar Pradesh और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। उत्तर प्रदेश देश के सबसे बड़े प्रदेशों में से एक है। ऐसे में जितना बड़ा राज्य उतनी ही ज्यादा लोग और इन सब के साथ मुफ्त आती है एक और चीज, वो है FRAUD और फर्जीवाड़ा। इन दिनों यूपी फर्जीवाड़े की राजधानी बन चुकी है। सख्त कानून व्यवस्था के बावजूद ऐसे मामले थमने का नाम नहीं ले रही है। ऐसे में उत्तर प्रदेश के Shamli से एक और फर्जीवाड़े की खबर सामने आई है। नौकरी दिलाने के नाम पर FRAUD का यह मामला आपको हैरान कर देगा। पूरी खबर एक बहुत बड़े फर्जीवाड़े से जुड़ी है, जहां HALWAI Narendra Kumar को जालसाजों ने पांच साल पहले दिल्ली में अपनी कंपनी में चाय बनाने की नौकरी का झांसा दिया था। फिर Chandni Chowk स्थित HDFC Bank की शाखा में उसका खाता खुलवाया। इसके बाद उसके खाते से दो सौ उनचालीस करोड़ रुपए का लेन देन कर लिया। एक साल पहले पीड़ित को आयकर विभाग की तरफ से नोटिस आया तो हलवाई के होश उड़ गए। 50 वर्षीय Narendra Kumar ने बताया कि वो महीने में मुश्किल से एक हजार रुपए जमा कर पाते हैं। साल 2018 में उसके पास गांव नाला निवासी जितेंद्र कुमार किराए के मकान में रहता था। उसने दिल्ली में नौकरी दिलाने के हसीन सपने दिखाए और अपने जाल में फंसाया। जितेंद्र ने नरेंद्र से दिल्ली में अच्छी तनख्वाह और कंपनी की तरफ से रहने खाने का भरोसा दिलाया और अजय चौधरी नाम के शख्स से मिलवाया। फिर उसका आधार कार्ड, पैन कार्ड और फोटो लेकर HDFC Bank शाखा Chandni Chowk में खाता खुलवाया। उसे बोला गया कि कंपनी की सैलरी सीधे अकाउंट में आएगी। बैंक कर्मचारियों के साथ मिलकर कई कागजों पर उसके हस्ताक्षर करवाए। इसके बाद उसे यह कहकर वापस भेज दिया गया कि कुछ समय बाद उसकी नौकरी का कार्यस्थल बता दिया जाएगा। कुछ समय बाद नरेंद्र ने जितेंद्र से नौकरी के बारे में पूछा तो उसने बहाना बनाकर उसे टाल दिया। कुछ समय बाद अपने किराए वाले मकान को खाली कर चला गया। पीड़ित नरेंद्र ने बताया कि उसने फोन कर जितेंद्र से नौकरी के बारे में पूछा तो उसने कहा कि अजय ने किसी दूसरे को नौकरी पर रख लिया है। जब उसने अपने कागजात मांगे तो वापस नहीं किए गए। पीड़ित के मुताबिक पिछले साल 14 मार्च 2023 को आयकर विभाग Shamli की तरफ से उसे एक पत्र मिला, जिसमें HDFC Bank शाखा Chandni Chowk नई दिल्ली में एक खाते में 2018 और 2019 में एक अरब छत्तीस करोड़ सत्तर लाख उनचालीस हजार चार सौ इक्यासी रुपए की धनराशि जमा कर दो अरब छत्तीस करोड़ पचपन लाख दो हजार पाँच सौ सैंतालीस रुपए की निकासी की गई। पूछताछ में पता चला कि वह खाता कृष्ण एवर सीज फार्म का है, जो तृतीय फ्लोर नया बाजार नॉर्थ दिल्ली के नाम से संचालित हो रहा है।
पीड़ित ने इसकी शिकायत वित्त मंत्रालय, रिजर्व बैंक परिवर्तन निदेशालय, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के अलावा Shamli के डीएम और एसपी से की। कोई कार्रवाई ना होने पर उसे न्यायालय की शरण में जाना पड़ा। इस मामले पर आदर्श मंडी थाना प्रभारी सचिन शर्मा ने बताया कि कोर्ट के आधार पर मामला दर्ज कर लिया गया है। अब पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है और जल्द ही आरोपियों को दबोचने का दावा किया गया है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।